नमस्कार। आज का हमारा विषय बड़ा इंटरेस्टिंग है, अगर मैं कहूं तो। यह प्रश्न हो सकता आपका भी हो, धन तो बहुत कमाता हूं लेकिन रुकता नहीं। धन रुकना और धन आना दोनों में बहुत अंतर है। धन अगर कहा जाए सबके भाग्य में रुकना नहीं होता। धन कमाते तो बहुत सारे लोग हैं और ठीक ठाक सा जीवन भी निकालते हैं, पर सही मायने में तो वो धनी नहीं है। और जिसके पास कम धन है उसको बचा भी लेता है उसमें से, वो कहीं ना कहीं धनवान है। मतलब दस हज़ार था, पाँच हज़ार खर्चा किया और पाँच हज़ार जो है सेविंग कर लिया। एक एक लाख था, महीने एक के पास एक लाख आ रहा था, वो महीने के अंत में जो है दूसरों के सामने हाथ फैला रहा है या फिर खोपड़ी पकड़ रहा है, अरे कहाँ गया पैसा। धनी वो है जो दस हज़ार रुपये कमा के पाँच हज़ार रुपये बचा रहा है। कितना धन आएगा, किस तरीके से हाथ में देखा जाए। अगर आपके हाथ में ये रेखाएं हैं, ये बिंदु हैं, तो आपको धन थोड़ा सा बचा के चलना है, नहीं तो आने वाले समय में आपको दिक्कत होगी। ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। बिंदुवार मैं एक एक चीज़ों के बाद एक एक चीज़ मैं बताऊंगा और सामान्य तरीके से बताऊंगा। सबसे पहले वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में डालिएगा और सेकंड इसको शेयर जरूर कर दीजिएगा। देखिए, धन की बात करें तो देवगुरु बृहस्पति को समझना जरूरी है। गुरु का पार्ट अगर कहा जाए ये होता है, ये हिस्सा अगर जिन लोगों का दबा होगा उन पर, पर्वतों के मुकाबले, ये हिस्सा अगर दबा है, ये हिस्सा आपका दबा है, ठीक है, ऐसे में भी कहा जाएगा धन नहीं रुकेगा। इस जगह पे तिल है तो भी कहा जाएगा धन नहीं रुकेगा, धन आएगा लेकिन उसी स्पीड से चला जाएगा। समय समय पे ऐसे लोगों को कहीं ना कहीं उधार तक मांगना पड़ता है, उसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। धन रुकने में दिक्कत देता है। अब जैसे ये जीवन रेखा है और ये आपकी मस्तिष्क रेखा है, जीवन रेखा से मस्तिष्क रेखा पे दो तीन रेखाएं हैं, अद्भुत राजयोग, खूब अच्छा राजयोग है, इसमें कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर ऐसी रेखाएं आपके हाथ में हैं तो आपका जीवन बेहद अच्छा होगा, घर, गाड़ी, वाहन इत्यादि चीजें होगा, लेकिन धन नहीं रुकेगा। जब मेरे पास, जब उसके पास आ, दस रुपये आ रहा था तो भी कहीं ना कहीं खर्चा हो जा रहा था, आज दस लाख आ रहा तो भी खर्चा हो जा रहा है। मैं देखिए यहां पर प्रश्न चिन्ह नहीं लगा रहा हूं, ये धन के दृष्टिकोण से बहुत अच्छा है, लेकिन रुकने कभी नहीं देगा। उस हिसाब से धन का सुख नहीं मिल पाएगा। ऐसे लोगों को समय के अनुरूप अगर कहा जाए तो अपनी सेविंग को बढ़ानी चाहिए, इन्वेस्टमेंट कर देना चाहिए या अपने पत्नी या किसी और के अकाउंट पर रखें, ज़्यादा अच्छा है। कुछ जिम्मेदारियों से भी भागते हैं, पत्नी के नाम लिया है तो मैं बिल्कुल ये कहूँगा कि थोड़ा सा जिम्मेदारियों से भी ऐसे लोग भागते हैं। बहुत सारे लोगों के हाथ में ये छोटी छोटी सी ऐसे करके जीवन रेखा से नीचे की तरफ छोटी छोटी सी रेखाएं होती हैं।
ऐसे में भी कहा जाएगा कि धन का सुख उस हिसाब से व्यक्ति को नहीं मिल पाएगा, धन ऐसे लोगों के पास भी नहीं टिकता है। दवाइयों के ऊपर भी धन का व्यय खूब होता है। और मैं तो यहाँ तक कहूँगा ऐसे लोगों का शरीर स्वास्थ्य का भी अपने ध्यान रखना चाहिए, ठीक है, शरीर स्वास्थ्य से संबंधित चीज़ों का भी ध्यान रखना चाहिए। अब ये होता है मंगल का क्षेत्र, इतने हिस्से को हम लोग कहीं ना कहीं मंगल का क्षेत्र कहते हैं। ये हिस्सा अगर बहुत ज़्यादा उठा है, ये हिस्सा बहुत ज़्यादा उठा है, अगर इसके, इसके ऊपर क्रॉस है, तिल है, दाग धब्बा है, तो भी कहा जाएगा धन हानि को ये दिखाता है। आपको बहुत सावधानी से चलना है। या फिर इस, ये हिस्सा बहुत दबा है, पहले मैंने कहा बहुत उठा है, दूसरी बार मैं कह रहा हूं बहुत दबा है, और उसके बाद क्रॉस, स्टार, तिल, दाग धब्बा है, तो भी आपको धन से संबंधित चीजों में बहुत सावधानी रखनी पड़ेगी। किसी व्यक्ति के कारण कहीं ना कहीं व्यक्ति का धन का नुकसान होता है और कहीं ना कहीं उस नुकसान से निकलने में काफ़ी समय लग जाता है। अगर बहुत ज़्यादा उठाए उसके बाद तिल हो या दाग हो या स्टार नुमा आकृति, स्टार ये होता है, समय लग जाएगा दोबारा से उठने में। गुरु के क्षेत्र पे एक स्टार हो, क्रॉस हो, ठीक है, गुरु के क्षेत्र पे क्रॉस है, मस्तिष्क रेखा से कोई रेखा क्रॉस को काटे, ये धन हानि है और बड़ी धन हानि है। ऐसे लोगों को कभी भी उनके अकाउंट में पैसा नहीं रुकेगा। ऐसे लोगों को हमेशा अपने पति पत्नी जो भी हैं, बच्चे, माता पिता जो भी हैं, उनके अकाउंट में पैसा रखना चाहिए। ये धन से संबंधित चीज़ों में नुकसान को दिखाते हैं। धन आने में दिक्कत, आने के बाद किस स्पीड से जा रहा है उसमें भी दिक्कत, कर्जा चढ़ गया तो उतरने में बड़ी दिक्कत कर दे, करता है ये, क्योंकि ये दिमाग से स्टार का साइन का मिलने का मतलब दिमागी रूप से व्यक्ति को परेशान करेगा, विचलित करेगा। ये होता अंगूठा। अंगूठा बहुत इंपॉर्टेंट होता है सामुद्रिक शास्त्र में। अंगूठे से धन, विवाह, घर, वाहन, वाहन या विवाह का सुख, बहुत सारी संतान भी अंगूठे से देखी जाती है, ठीक है। अगर ये दूसरे पर्व पे स्टारनुमा आकृति है, दूसरा पर्व मतलब यहां से मुड़ता है, ये मैंने बनाया, और यहां से मुड़ता है, ये मैंने बताया। अगर दूसरे पर्व पे स्टार नुमा आकृति है, उसके साथ में जीवन रेखा पे अंदर की तरफ शुक्र के क्षेत्र पे स्टारनुमा आकृति है, ऐसे लोगों का भी द्रव्य की हानि बहुत होती है। द्रव्य मतलब धन की हानि बहुत होती है। ऐसे लोगों को स्त्री के कारण धन की हानि बहुत होती है।
धन आने में कोई दिक्कत नहीं आएगा, लेकिन उसको रोक लीजिए, ये बड़ी बात है। देखो, मैं जो भी चीज़ आज बता रहा हूँ ये आपके फ़ायदे के लिए बता रहा हूँ। ये फ़ायदा ये है कि अगर आपको पता है ये चीज़ें मेरे हाथ में हैं तो उसको थोड़ा सा बचा के चलिए, या फिर किसी का हाथ आप देखना सीख रहे हैं या लोगों का बताते हैं, प्रिडिक्शन करते हैं, तो ये सारी चीज़ें आपके लिए बेहद ज़रूरी है। या शौक रखते हैं तो भी आपके लिए अच्छा है। एक बात, ये है शनि की उंगली, ये है गुरु की उंगली, ठीक है। ये शनि का तीसरा पर्व कहलाता है, ये वाला। शनि की उंगली अगर मैं कहूं लंबी है, ये उंगली आपकी जो है अच्छी खासी लंबी है, और अंगूठा अगर कहा जाए आपका छोटा है। छोटा कैसे? मान लीजिए यहां तक आ रहा अंगूठा, इस जगह तक अंगूठा आपका जब चिपकाएंगे तो इस जगह तक आ रहा, और शनि की उंगली लंबी है। ऐसे लोगों को कभी भी दूसरों को उधार धन इत्यादि चीज़ें नहीं देना चाहिए। यहां तक मैं कहूंगा अगर आपका शनि की उंगली छोड़ दिए सामान्य भी है, शनि की उंगली छोड़ दिए सामान्य, अगर ये अंगूठा छोटा भी है और ये सब ठीक है तो भी धन उधार लेन देन में बचा करिए। बेहद चालाक होते हैं। अगर ये उंगली आपकी लंबी है, ये हिस्सा छोटा है, ये हिस्सा ठीक ठाक सा उठा, चालाकी भरपूर मात्रा में होती है और अपनी चालाकी में फंस जाते हैं। ऐसे लोगों के साथ अगर कहा जाए संगत बहुत ध्यान रखनी चाहिए ऐसे लोगों को अपनी संगत का। उल्टे सीधे लोग ही मिलते हैं, बरगलाने वाले लोग ही मिलते हैं, ठीक है। शनि का क्षेत्र आपका अगर बहुत ज़्यादा उठा है तो भी धन नहीं रुकेगा, कितना भी कर लीजिए। अगर ये हिस्सा दबा है और शनि का क्षेत्र ज़्यादा उठा है, चंद्रमा का हिस्सा दबा है, तो भी धन नहीं रुकेगा। ऐसे लोगों को दूसरों की तरक्की, असल में होता क्या, चिंताएं बहुत ज़्यादा होती हैं और वो चिंताएं अपने ऊपर कर लगाएंगे तो जीवन कहीं ना कहीं उनका बढ़ेगा। ऐसे लोगों को अगर कहा जाए सावधानी रखनी चाहिए, ऐसे लोगों को संगत का ध्यान रखना चाहिए। एक बात, अगर राहु का क्षेत्र गड्ढा है या फिर भाग्य रेखा आपकी टूट रही है तो भी कितना भी धन आ जाए नहीं रुकेगा, आएगा जाएगा आएगा जाएगा वाली स्थितियां रहेंगी। अगर राहु का क्षेत्र दबा है तो भी धन रुकने में दिक्कत, राहु के क्षेत्र से दो तीन रेखाएं काट रही हैं तो भी धन रुकने में दिक्कत, ये भी कहीं ना कहीं धन रुकने नहीं देता है। अब मैंने आपको सारी चीजें बता दी। अब मैं उम्मीद करूंगा कि आपके अगर हाथ में ये हैं तो आप कोशिश करिए रोकने की, उसको इन्वेस्टमेंट कर दीजिए, घर परिवार या कहीं पे भी लगा दीजिए ढंग की जगहों पे, जल्दबाजी में नहीं कि आपने जो है इस उल्टी सीधी जगह पर लगा दिया और नुकसान खा गए। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। अगले वीडियो में फिर आप सभी से मुलाकात होगी। अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।